हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग विद्वानों द्वारा दी गई शिक्षा की कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाओं की बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं महात्मा गांधी के अनुसार। महात्मा गांधी ने शिक्षा को किस रूप में परिभाषित किया है? तो महात्मा गांधी ने कहा है कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक और मनुष्य के शरीर, मन तथा आत्मा के सर्वांगीण एवं सर्वोत्कृष्ट विकास से है। सर्वांगीण का मतलब क्या होता है? सर्व अंगीण मतलब सभी जो है उसका चौमुखी, बालक का चौमुखी विकास होना चाहिए। बालक के शरीर, मन तथा आत्मा का चौमुखी विकास ही शिक्षा है। इसके बाद बात करते हैं अरस्तु के अनुसार। तो अरस्तु की जो है परिभाषा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, महात्मा गांधी की भी है और इसके बाद तीसरी जो है विवेकानंद की भी। तो इन्होंने कहा है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण करना ही शिक्षा है। अरस्तु के अनुसार स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है। और शिक्षा की परिभाषा इनके अनुसार क्या है? स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। Education is the creation of sound mind in a sound body. Sound का अर्थ क्या होता है? स्वस्थ। Education is the creation of sound mind in a sound body, Aristotle, अरस्तु। इसके बाद तीसरी स्वामी विवेकानंद। तो स्वामी विवेकानंद ने शिक्षा को किस रूप में परिभाषित किया है? इन्होंने कहा है कि मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना, यानी कि जो जन्मजात शक्तियां हैं ना, उनको जो अंतर्निहित पूर्णता है उसको अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। Education is the manifestation of perfections already present in man, यानी कि जो मनुष्य में पहले से ही विद्यमान है। अंतर्निहित का मतलब होता है जो पहले से ही व्यक्ति के अंदर विद्वान है, विद्यमान है, ठीक, व्यक्ति या मतलब मनुष्य या बालक, तो उनको अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। किसके अनुसार? स्वामी विवेकानंद के अनुसार। इसके बाद फोर्थ हम बात करेंगे जे एस मैकेंजी। तो जे एस मैकेंजी ने शिक्षा को किस रूप में परिभाषित किया है? इन्होंने कहा है कि व्यापक दृष्टि से शिक्षा क्या है? जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है और जीवन के प्रत्येक अनुभव के द्वारा इसका विकास होता है। तो शिक्षा वास्तव में क्या है? एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया ही तो है। और व्यक्ति जो कुछ भी करता है उससे कुछ ना कुछ सीखता है, यानी कि शिक्षा प्रदान कर, शिक्षा लेता है, ठीक है। तो शिक्षा क्या है? जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है और जीवन के प्रत्येक अनुभव से आप जो भी करेंगे ना उससे कुछ सीखेंगे। गलती करेंगे तो उसमें आपको दंड मिलेगा या प्रकृति उसका दंड देगी किसी भी प्रकार से। इसके बाद फोर्थ है रविंद्रनाथ टैगोर, तो रविंद्रनाथ टैगोर ने शिक्षा को किस रूप में परिभाषित किया है? इन्होंने कहा है कि सर्वोच्च शिक्षा वह है, कौन सी? जो हमें केवल सूचनाएँ नहीं देती वरन बल्कि हमारे जीवन और संपूर्ण सृष्टि में तादम्य तादम्य स्थापित करती है। तादम्य का मतलब होता है तालमेल। तो इन्होंने शिक्षा को किस रूप में परिभाषित किया है? यानी कि वो शिक्षा नहीं है जो हमें सूचनाएँ देती है, केवल वही शिक्षा नहीं है जो हमें सूचनाएँ देती है, बल्कि हमारे जीवन और संसार में संपूर्ण सृष्टि, पूरे ब्रह्मांड के साथ तालमेल करना ही शिक्षा इन्होंने बताया है। इसके बाद सिक्स्थ और हम लास्ट, यानी कि जो है हमारी जो है लास्ट परिभाषा आई है प्लेटो। प्लेटो ने कहा है कि शिक्षा का कार्य क्या है? मनुष्य के शरीर और आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करना है जिसके कि वो योग्य है। तो ये है प्लेटो के अनुसार, ठीक है। तो ये थी शिक्षा की कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएँ। वैसे महत्वपूर्ण तो इम्पोर्टेंट तो कुछ भी नहीं होता है, जो आपको पता है वो इम्पोर्टेंट है, जो नहीं पता है, जो मतलब जो याद किया हुआ परीक्षा में आ जाए वो इम्पोर्टेंट है, और ना आए तो वो इम्पोर्टेंट नहीं है। तो यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.